भ्रष्टाचार एक ऐसी दीमक है जो पूरे Jharkhand को चाट रहा है। डुमरी के घुटवाली में भी सड़क निर्माण में भ्रष्टाचार सामने आया है। ग्रामीण संवेदक पर गड़बड़ी का आरोप लगा रहे हैं। पंद्रह दिन के अंदर सड़क टूटने फूटने लगी है। आप सोचिए कि सड़क कैसी होगी जो पंद्रह दिन भी नहीं टिक पाई है। एक रिपोर्ट देखिए।
डुमरी के घुटवाली में प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना से बने सड़क के निर्माण के 15 दिन के अंदर ही सड़क टूटने का मामला सामने आया है, जिसे लेकर ग्रामीणों ने संवेदक पर घटिया सड़क निर्माण करने का आरोप लगाया और संवेदक पर जांच करवाने की मांग की। आपको बता दें कि मदगोपाली पंचायत में डुमरी फुसरो पथ से नवाटार गांव तक प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत लगभग 1.8 किलोमीटर सड़क का निर्माण लगभग पैंसठ लाख ग्यारह हजार रुपए की लागत से किया गया, लेकिन सड़क बनने के 15 दिनों के अंदर ही सड़क टूटने लगी, जिसे लेकर ग्रामीणों में आक्रोश का माहौल है।
में इसमें कालीकरण का दिखाई नहीं पड़ रहा है। मात्र बनने से भी एक महीना लगभग होने जा रहा है और एक महीना के अंदर में सब पूरा रोड जो है उखड़ गया।
तो हमने बोले कि बढ़िया से बना दे, हमने रोड तने बा सात दिन घूरबे बुलबे तो अच्छा से बनावो ना तो फिर बनेबो ना हमने खराब है तो तू अपने कह के हमने की कहता रहा तने चुप कर पंद्रह दिन हम्म, टूटने टूटे गल नर्सरिया तक दन पूरा उड़ गेलो नहीं थे तब पूरा उड़ गेलो।
टूटने लगा रोड।
हमने बोलिए ठेकेदार के कहले कैसा तरनी बना रहा ऐसा बोला ना वो फिर अथी मरामत होता, कहले मरामत अभी बढ़िया से बनावन।
हालांकि जब इस मामले में सड़क निर्माण में लगे संवेदक से पूछताछ की गई तो उनका कहना कुछ और ही है। उन्होंने कहा कि ये सड़क नई तकनीक से बनी है, जिसके कारण सड़क बनने के लगभग एक महीने बाद सड़क में मजबूती आएगी। उनका कहना ये भी है कि ग्रामीण क्षेत्रों में इसी तकनीक से सड़क निर्माण का कार्य किया जाता है। इस तकनीक को सरफेस ड्रेसिंग सड़क कहा जाता है और लोग इसे कालीकरण ही समझ रहे हैं।
रोड बना हुआ है और समय थोड़ा सा लगता है सेट करने में, समय में सब कुछ ठीक ठाक हो जाएगा। यह रोड
कितने दिन मेंटेनेंस करना है?
पाँच वर्षों तक देखभाल करना है।
टिंगरा पंचायत में होना था, ये तो पहला अनियमितता वहाँ होता है कि ये दूसरा पंचायत का काम दूसरे पंचायत में कर दिया और काम इतना काफ़ी घटिया किया है जो पैर से रगड़ने से रगड़ा जाता है, तो गाड़ी चलने से क्या होगा।
बहरहाल मामला चाहे जो भी हो, ये सड़क निर्माण अब जांच का विषय बना हुआ है। वहीं प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना में इस तरह की लापरवाही बरतना मतलब भ्रष्टाचार को बढ़ावा देना है। डुमरी से News11 Bharat के लिए रवि सिन्हा की रिपोर्ट।